यूक्रेन के आंतरिक मंत्री सहित कीव हेलीकॉप्टर दुर्घटना में मारे गए 18 लोगों में से तीन बच्चे थे। अधिकारियों के अनुसार रूस-यूक्रेन युद्ध के दौरान मृतकों में तीन बच्चे थे और 10 अन्य अस्पताल में भर्ती थे, समाचार एजेंसी रॉयटर्स के अनुसार। एएफपी के मुताबिक यूक्रेन के कीव के बाहर एक हेलीकॉप्टर दुर्घटना में देश के आंतरिक मंत्री सहित 18 लोगों की मौत हो गई। कीव क्षेत्र के गवर्नर ओलेक्सी कुलेबा ने दावा किया कि तीन बच्चे भी मारे गए हैं। पंद्रह बच्चों सहित उनतीस घायल लोगों के बारे में जानकारी उपलब्ध है। उन्हें हर संभव मदद मिलती है, जोड़ा गया। यूनाइटेड किंगडम में बीबीसी के अनुसार उप मंत्री और एक अन्य अधिकारी का भी निधन हो गया। ब्रोवेरी में एक हेलीकॉप्टर दुर्घटनाग्रस्त हो गया। नतीजतन आंतरिक मंत्रालय के शीर्ष अधिकारियों का निधन हो गया, यूक्रेन के पुलिस बल के प्रमुख इगोर क्लेमेंको ने कहा। 2021 में इस पद पर नियुक्त किए गए दो बच्चों के 42 वर्षीय पिता डेनिस मोनास्टिर्स्की ने आंतरिक मंत्रालय के निदेशक के रूप में कार्य किया। उनकी सहायता येवगेनी येनिन ने की थी। समाचार एजेंसी रॉयटर्स के अनुसार मारे गए लोगों में से नौ आपातकालीन सेवाओं के हेलीकॉप्टर के यात्री थे, जो कि कीव के पूर्वी उपनगर ब्रोवेरी में दुर्घटनाग्रस्त हो गया था। मुझे यह मानना मुश्किल लगता है। सत्रह लोगों की मौत हुई है, जिनमें दो बच्चे हैं। प्रथम उप मंत्री, राज्य सचिव और आंतरिक मंत्री का निधन हो गया। गंभीर सांत्वना। कीव के उत्तर पूर्व में ब्रोवरी के हैमलेट में हेलीकॉप्टर दुर्घटनाग्रस्त हो गया। सोशल मीडिया पर पोस्ट किए गए वीडियो दिखाते हैं कि दुर्घटना स्थल आग की लपटों और धुएं से घिर गया है, क्योंकि बचाव के प्रयास किए जा रहे हैं। एएफपी के मुताबिक हेलीकॉप्टर एक रिहायशी इमारत और एक किंडरगार्टन से सटा हुआ था। दुर्घटना स्थल का एक वीडियो यूक्रेनी संसद के सदस्य किरा रुडिक द्वारा प्रदान किया गया था। कीव की क्षेत्रीय सरकार के प्रमुख ओलेक्सी कुलेबा ने पहले कहा था, ब्रावेरी शहर में एक आवासीय इमारत और एक बालवाड़ी के पड़ोस में एक हेलीकॉप्टर दुर्घटनाग्रस्त हो गया। घटना के समय बच्चे और कर्मचारी बालवाड़ी में थे। व्लादिमीर पुतिन के आक्रमण के शुरुआती चरणों के दौरान, जो पिछले साल फरवरी में शुरू हुआ, रूस और यूक्रेन ने ब्रोवेरी के नियंत्रण के लिए लड़ाई लड़ी। अप्रैल की शुरुआत में पराजित रूसी सैनिकों ने ब्रोवरी को छोड़ दिया। रूसी मिसाइल द्वारा पिछले सप्ताह पूर्वी शहर निप्रो में एक आवासीय इमारत को क्षतिग्रस्त करने के बाद दुर्घटना हुई, जिसमें छह बच्चों सहित 45 लोगों की मौत हो गई। जय हिंद।